In this video we will talk about how to bypass Windows 11 PC health check error or system requirement. So let's begin. अगर आप Windows 10 यूज़र हो तो आपको Windows 11 का फ्री में अपडेट मिलेगा, लेकिन कुछ मिनिमम रिक्वायरमेंट हैं जो कि आपको अपने पीसी में देखनी होंगी। माइक्रोसॉफ्ट ने एक ऐप बनाया है जिसका नाम pc health check है। उसकी मदद से आप देख सकते हो कि आपका पीसी Windows 11 को चलाने के लिए उसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा है या नहीं। अगर उस pc health check ऐप की बात करें तो आपको वो माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट से मिल जाएगा और उसका सॉफ्टवेयर कुछ इस तरीके का होता है। ये आपको Windows PC health check setup, इसको आपको रन करना होगा और आपके पीसी में ये इंस्टॉल हो जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद इसका इंटरफेस दिखाऊं तो इस तरीके का आपको इसका इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको चेक नाउ पे क्लिक करना है। चेक नाउ पे क्लिक करने के बाद ये आपके पीसी की मिनिमम रिक्वायरमेंट को चेक करेगा और अगर आप उस मिनिमम रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहे होंगे तो ये ये पास कर देगा और इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट को आप पूरा नहीं कर रहे होंगे तो फेल कर देगा। अभी हम चेक करेंगे कि मेरा सिस्टम इस Windows 11 को रन करने के लिए कैपेबल है या नहीं। चेक नाउ पे क्लिक कर देंगे तो इस तरीके का मैसेज मिलेगा, this PC can run Windows 11। अगर आपका पीसी कैपेबल नहीं होगा तो this PC can not run Windows 11 का मैसेज मिलेगा। पॉसिबिलिटी की बात करें तो मोस्ट ऑफ द सिस्टम इस pc health check को पास नहीं कर पा रहे हैं, जिससे कि ऐप के अकॉर्डिंग आपका पीसी Windows 11 को रन करने के लिए कैपेबल नहीं है। लेकिन फैक्ट ये है कि आपका पीसी कैपेबल है Windows 11 को रन करने के लिए। इसके लिए ज़रूरी है कि आपको कुछ सेटिंग चेंज करनी है अपने पीसी में और आपका पीसी भी इस pc health check error को पास कर लेगा। तो चलिए देखते हैं आपका सिस्टम कैपेबल है या नहीं Windows 11 को रन करने में, और देखेंगे कि कैसे हम इस रिस्ट्रिक्शन को बाईपास करेंगे। What are the minimum requirements to bypass the Windows 11 PC health check error? Minimum requirement को देखने के लिए सबसे पहले हमें जाना होगा ब्राउज़र में। ब्राउज़र में जाने के बाद यहाँ पर डालना है Windows 11 और इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे जो पहली लिंक आ रही है upgrade to the new Windows 11 OS, इस पर क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद ये माइक्रोसॉफ्ट का Windows 11 का पेज खुल जाएगा और नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको यहाँ पे मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट मिलेगी, तो इसको सबसे पहले देख लेना है। तो आपके जो पीसी में प्रोसेसर है वो वन गीगा हर्ट्ज से अबव होना चाहिए और जिसमें कोर है वो टू एंड मोर कोर होनी चाहिए, यानी कि दो से ज़्यादा कोर होनी चाहिए। और जो मेमोरी है चार जी बी रैम से ऊपर होना चाहिए या चार जी बी रैम होनी चाहिए। स्टोरेज चौंसठ जी बी होनी चाहिए या इससे बड़ी हो सकती है। सिस्टम फर्मवेयर, और जो आपका जो फर्मवेयर है, जो BIOS होता है, ये यू ई एफ आई होना चाहिए और उसमें Secure Boot कैपेबल होना चाहिए। और माइक्रोसॉफ्ट ने एक न्यू टर्म इंट्रोड्यूस किया है TPM का, जिसका फुल फॉर्म है ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल। उसका वर्जन टू पॉइंट ओ होना चाहिए। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो direct X twelve capable graphic card होना चाहिए। डिस्प्ले, डिस्प्ले में नौ इंच की डिस्प्ले से बड़ा होना चाहिए और वो भी वो भी एच डी रेजोल्यूशन में सेवन ट्वेंटी पी, और ऑब्वियसली इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए जिससे कि आपका जो Windows 11 का अपडेट है वो हो सके। <clears throat> तो ये है minimum system requirement. PC health check app के थ्रू चेक करने से पहले आपको यहाँ पे आके अपने मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट को देख लेना चाहिए कि आपका सिस्टम मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा है या नहीं। अगर नहीं कर रहा तो इसमें से जो भी कंपोनेंट आपके में रिक्वायरमेंट के अनुसार नहीं है तो आप उसको अपग्रेड करके अपने सिस्टम में उसको चेंज कर लें। अगर आप लैपटॉप यूज़र हैं तो ये आपके लिए परेशानी हो सकती है, क्योंकि डेस्कटॉप में आप जो हार्डवेयर होता है उसे ईज़िली चेंज कर सकते हैं, लेकिन लैपटॉप में आपको किसी प्रोफेशनल की ज़रूरत होगी। तो आप जब आप अपने पीसी में मिनिमम सिस्टम रिक्वायरमेंट के अनुसार हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लेते हो, तब जाके आप pc health check ऐप के थ्रू अपने सिस्टम को चेक करें कि आपका पीसी उसकी रिक्वायरमेंट को पूरा कर रहा है या नहीं, और जो उस pc health check का जो मैसेज है वो क्या दिखा रहा है कि this PC can run Windows 11 या this PC can not run Windows 11। What kind of error will you see if your system fail the Windows 11 PC health check error? किस तरीके की एरर आपको देखने को मिलेंगी जब आप Windows 11 PC health check app के थ्रू अपने सिस्टम को चेक करोगे। Windows 11 ऑफर करता है PC health check software को, जिससे यूज़र अपने सिस्टम को चेक कर सकता है कि आपका पीसी कैपेबल है Windows 11 को रन करने के लिए या नहीं। ये हेल्थ चेक बहुत ही प्रॉब्लमेटिक है, बहुत सारे यूज़रों को इसमें रिजेक्शन का मैसेज देखने को मिल सकता है, जिसमें आपको मैसेज मिलेगा this PC can not run Windows 11, जबकि आप Windows 11 की minimum P minimum system requirement को पूरा कर रहे होंगे। तो ये जो फॉल्टी रिजेक्शन है इसको कैसे फिक्स करना है तो इसको आगे हम बताएंगे। इस एरर मैसेज में आपको दिख सकता है कि आपके द्वारा हार्डवेयर रिक्वायरमेंट जो एरर मैसेज आता है उसके हिसाब से आपका सिस्टम कोई हार्डवेयर रिक्वायरमेंट को पूरा नहीं कर रहा या कोई सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट है उसको पूरा नहीं कर रहा। और तीसरी बात, जो TPM है, ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल, उसको पूरा नहीं कर रहा, और Secure Boot जो UEFI में Secure Boot का ऑप्शन है उसको पूरा नहीं कर रहा है। तो इस इस तरीके के एरर के कारण आपको ये मैसेज देखने को मिल सकता है। Identify which system requirement your PC is failing to meet. अब आइडेंटिफाई करेंगे कि आपके पीसी की कौन सी सिस्टम रिक्वायरमेंट है जिसको आपका पीसी पूरा नहीं कर रहा है और जो pc health check है वो आपको फेल का मैसेज शो कर रहा है। अगर आपके हार्डवेयर रिक्वायरमेंट आपके अनुसार minimum require minimum system requirement के अनुसार सही है, लेकिन P PC health check app आपको बताता है कि आपका जो प्रोसेसर है इज़ नॉट सपोर्टेड, जो कि आपका प्रोसेसर सपोर्ट नहीं कर रहा है। इस ऐप का सिस्टम को मेज़र करने का क्राइटेरिया है कि एट जनरेशन इंटेल और राइजन 2000 सीरीज़ के प्रोसेसर को को मानता है, और आपका जो जो सिस्टम मॉडर्न है जो कि चौंसठ बिट में आते हैं और डुअल कोर प्रोसेसर जो कि वन गीगा हर्ट्ज की क्लॉक स्पीड पे रन करते हैं उनको पास कर रहा है। माइक्रोसॉफ्ट ने नोटिफाइड किया था कि इस इस ऐप में कुछ इश्यू हैं जो कि बहुत सारे सिस्टमों को इसकी मिनिमम रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए मना कर रहा है। तो माइक्रोसॉफ्ट ने इस इश्यू को नोटिस किया है और इस पर काम कर रहा है, जिसके कारण माइक्रोसॉफ्ट ने रिसेंटली ही उस ऐप को आ, अपनी वेबसाइट से हटा दिया है। तो माइक्रोसॉफ्ट जल्द ही एक नया ऐप लॉन्च करेगा जिसमें आप देख सकोगे कि आपका सिस्टम रिक्वायरमेंट कंप्लीट कर रहा है नहीं, क्योंकि पुरानी ऐप में वो एट जनरेशन से ऊपर के प्रोसेसर को ले रहा था और राइजन के 2000 सीरीज़ के सिस्टमों को अनेबल कर रहा था। तो बहुत सारे कारण हो सकते हैं आपके pc health check app में एरर में रिजेक्ट करने के आपके सिस्टम को। और दूसरे कारण ये है कि आपके सिस्टम में TPM और Secure Boot का अनेबल ना होना। अगर आपके सिस्टम में TPM और Secure Boot ऑप्शन अनेबल नहीं होगा तो आपका सिस्टम जो PC health check है वो आपको फेल का मैसेज दे सकता है। Three way to bypass Windows 11 PC health check error. इसमें हम बात करेंगे कि कौन से वो तीन तरीके हैं जिससे हम Windows 11 PC health check error को बाईपास कर सकेंगे। पहले मेथड तो बहुत ही सिंपल है, जिसमें हमें जो रिक्वायरमेंट है उसके अकॉर्डिंग TPM जो कि ट्रस्टेड प्लेटफॉर्म मॉड्यूल और Secure Boot है उसको अपने BIOS में जाके अनेबल करना है। उसके लिए पहले आपको अपने BIOS में जाके चेक करना है कि PC में TPM और Secure Boot का ऑप्शन है या नहीं। और दूसरे मेथड की बात करें तो उसमें हम दूसरे मेथड में हमको एक हार्डवेयर कंपोनेंट बाय करना पड़ेगा। और तीसरे में एक हैक है जिसमें आपको कुछ रजिस्ट्री और अपने PC में रजिस्ट्री एडिट करनी पड़ेंगी, जिससे कि आपका जो PC health check का एरर आ रहा था वो बाईपास किया जा सकता है। अगर आपके PC में Secure Boot और tpm 2.0 नहीं है तो, तो आप अपने PC को Windows 11 में अपडेट नहीं कर सकते। तो method number one, enable TPM and secure boot in BIOS. पहले नंबर पहले मेथड की बात करें तो इसमें हम अपने PC में TPM और Secure Boot को अनेबल करेंगे BIOS में जाके। इसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है और दिखाया है कि कैसे मैंने अपने PC में TPM और Secure Boot को अनेबल किया था BIOS में जाके। तो आप उस वीडियो को आई बटन में जाके या डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर सकते हो। और इसके बारे में शॉर्ट इन्फॉर्मेशन दूँ तो, तो Secure Boot और tpm 2.0 जो रिक्वायरमेंट है वो मेजर रीज़न है कि आपका सिस्टम फेल कर रहा हो मिनिमम रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। अगर आपका PC तीन साल से पुराना है तो आप तो आपके सिस्टम में जो पी जो सिस्टम के BIOS में है वो TPM और Secure Boot ऑप्शन डिसेबल होगा। तो आप वहाँ पे जाके Secure Boot और tpm 2.0 को अनेबल करना है। जब ये आप अपने BIOS में जाके इस tpm 2.0 और Secure Boot को अनेबल कर दोगे और अपने pc health check error app को रन करोगे तो आप एलिजिबल एलिजिबल हो जाओगे Windows 11 को रन करने के लिए। Method two, buy a TPM chip. हाँ, आप बहुत ही आसानी से tpm 2.0 chip को मार्केट से बाय कर सकते हैं और अपने मदरबोर्ड में प्लग करके आप tpm 2.0 अपने सिस्टम में अनेबल कर सकते हो। लेकिन उससे पहले आपको ये चेक कर लेना है कि आपका मदरबोर्ड सपोर्टेड है या नहीं उस tpm 2.0 की चिप को सपोर्ट करने के लिए। मेथड नंबर थ्री की बात करें तो bypass the system check and force install Windows 11 on any PC. अगर आमतौर पर बात करें तो आपका जो सिस्टम है वो T P M two point one point two होगा आपके पीसी में। इसको चेक करने के लिए आप विंडोज़ प्लस आर की दबाएंगे और यहाँ पे डाल देंगे T P M dot M S C. तो यहाँ पे आप देख सकेंगे कि मेरे सिस्टम में अभी जो टी पी एम है टू पॉइंट ओ इंस्टॉल्ड है, इसी कारण मेरा जो पीसी है वो इस एरर को शो नहीं कर रहा है। अगर आपके पीसी में टी पी एम वन पॉइंट टू है तो इस केस में आपको जो प्रोटोकॉल है उसको बाईपास करना पड़ेगा आपके सिस्टम की रजिस्ट्रियों को एडिट करके। तो इस पे मैं कल वीडियो बना दूंगा कि कैसे आप रजिस्ट्री एडिट करके इस एरर को बाईपास कर सकते हो, जिसमें आप टी पी एम और Secure Boot को भी <clears throat> बाईपास कर सकोगे, जिससे कि आप ओल्ड से ओल्ड पीसी में इस Windows 11 को रन कर सकोगे। इन तरीक़ों से आप अपने पीसी में pc health check error के एरर को बाईपास कर सकते हो। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस तरीके की Windows 11 से रिलेटेड वीडियो मैं इस चैनल पर डालता रहता हूँ। कल की वीडियो में जिसमें मैं बताऊंगा कि how to bypass T P M and secure boot. तो मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।